कि हलो दोस्तों आपका एक बार फिर से हर्दिक हर्दिक सौगत है मिरे नाम शैलेंदर विश्व कर्मा मैं जो आपको एक फॉल्ड के बारे में आज बात करने वाला हूं आपसे नो डिस्प्ले हमारे इंडिया में जितने भी कंपनी के ब्रांड हैं LED TV में LCD TV में या तो फिरम ऐसे बात करें लेफ। की श्क्रीन कि बात करें या Tis please see monitor बात करें ज़ितने भी T MPI यह मार्केट में रहे हैं तो 80,00000 TV will capture video problem कितने समय के बाद में तीन साल के बाद में किसी में चार साल के बाद में किसी के पास साल के बाद में जो ब्राइνडेड सेट होते हैं उनमें ये प्राइबलम ये मान के चलिए कि 5-6 साल के बाद आता जो नॉर्मल रहे टानेश है उसमें यह प्रॉब्लम 3-4 साल ने आ जाता है दो नो दिस्पले से लोज CL पैनल पैनल की रिपैरिंग की कॉस्टिंग ज्यादा होती है पैनल को रिप्लेस करने की कॉस्टिंग ज्यादा होती है और अगर दूसरा जो होता है बैकलेट रिपैर करने की कॉस्टिंग भी कम होती है और बैकलेट ऐसा ही कि बैकलेट तो 3-4 सल के बद में खराब हो नहीं हो सबसे पहले मैं टीवी को आन करता हूं कि इसे टीवी दोनों ने यह पने एक सोनी का ब्रैंड लिया है और यह है मिताशी का हम ने यह इस तरह के ब्यान वाजी क्यों हो रही है अधिक है हमने रात को टीवी देखा बहुत अच्छा चल रहा था सुबर जब टीवी को आन किया तो साउंड आ रहा है पिक्चर नहीं आ रहे है नो डिस्प्लेइ प्लेइन राश्टर आ रहा है ठीक है तो जीसे कि मैंने सट अब अलग तीवी इसलिए आपको दिखाने के लिए रखें कि आपके टीवी में इस टाइप से कुछ धिख रहा है तो आपको कैसे उसको वेयरी समस्क्राइब तोईसको कैसे करना कि प्रॉब्लम क्या है अगर ऐसा पंस आरा है आपके तो यह तो neural का प्रॉब्लम है यह जो पैनल है इसको आपको झास कि लिए डिखेंक navy आज़ी हमने सुबाज ऐसे टीवी आउन किया हमें सबसे पहले यह प्रॉब्लम दिखा कि यह टीवी पे साउंड तो आ रहा है लेकिन कुछ डिस्प्ले पे दिख नहीं रहा है या तो इस टाइब से आपको दिखेगा या तो आपको इस टाइब से दिखेगा दोस्तों यह प दिखे उसमें डश ने लगे इस कारण से पैनल में मौश्चर आने के कारण यह प्रॉब्लम आता है यह पैनल में मौश्चर के कारण आता है यह पैनल होती है आपकी यह पैनल है और मौश्चर आता है आपका इन कौफ में यह कौफ आईसी लगी हुए है इन कौफ आईसी म प्राइबल्लम आता है जिसके कारण display आपका ऐसा हो जाता है यह तो आपने verifiae कर लिया कि यह problem जो है अगर यह white आ रहा है या इस new task से black आ रहा है तो हमें घर में अगर इस pinned शेट से ब्लेक आज तो आप जैसे इस पे उगनी रखेंगे तो आपको वाइट दिखेगा या फिर आप जैसे देखेंगे तो इस टेप से वाइट दिखेगा अपको रजबं करेंगे लिखेगी रौशनी दिखने का मतलब यह कि आपका प्रॉब्लम नहीं है और रौशनी नहीं दिखने का मतलब है दूसरे वाले तीप लिखाता हूं यह दिवी दिखेए अब मैंना इसमें क्या किया है कि यह से ट ओन है है आप में अब हमें दो कुछ अभी दीखी नहीं रहा है यह पेनल्ट के रunda कोched कि पॉलम में लेकिन दीख उने होने एक हमें करते हैं टेप यह दो आत्य है जपको मॉबल कर देखना है उसको यूय लगा पहले से इस पर पड़ पर इसमें बेकलाइट का स्ट्रिप लगा कर दिया है आपको डेमो देने के लिए अब जैसे मैं इसको आउन करूंगा यह देखिए डिस्प्ले दिख रहा है आपको यहां पर यह दिखिए तो अब इसमें हमें यह वेरिफाइए हुआ कि भी हमारे दे देगी तो पूरा पिक्चर ब्लैंक दिखेगा और साउंड आता रहा है अब जैसी हम यह लाइट बंद करेंगे तो हमें वह कुछ नहीं दिखने वाला डिस्प्लेट अब आपको यह सब लगाने की ज़रूत नहीं मैं आपको डेमो क्या कैमरे में दिखने पा रहा था वह जो आपको समझानी है इसलिए मैंने उसमें यह अलग से लगाया आपको नॉर्मल तरीके से मोबाइल की टॉर्च ओन करनी है टीवी चालू करनी है टीवी में साउंड आ रहा है तो आप कहीं ने कहीं देखेंगे आपको हल्किसी पिक्चर का इमेज बनता हुआ दिखेगा इसका मतलब यह ही कि आपका बेकलाइट खराब है आपका पैनल ओके है मतलब आपको कोई बड़ा खर्चा नहीं छोटा सा खर्चा है तो जन्रल सभी कंपनियों के मॉडलों में आता है सबी टीवी में चार से पास सल के बाद में बेकलाइट की दिक्कत आती है और नॉर्मल जो मैं आपको आज समझाने वारा था है कि नॉर्मली आप घर में कैसे उसको चेक कर सकते हैं कि प्रॉबलम क्या है अगर नो डिस्प्ले का दिक्कत आ रहा है तो या तो वाइट डिस्प्ले होगा साउंड आ रहे गा पिक्चर नहीं आ रही रहेगी उस कंडीशन में हमें आपको कैसे घर पर वेरिफाई करना है कि हमारा पैनल खराब है बेकलेट खराब है नॉर्मल सी बात पिर जब आप जैसे इस चीज को वेरिफाई कर लेंगे तो आपको टेक्निशन से कॉंटेक्ट करना है कि भी हमारे टीवी में पैनल का दिख्कत है या बेकलेट का दिख्कत चली रेपैट तो हो जाएगा वाड़निंग मसीन से लेकिन लाइफ मुस्किल से दो-तीन साल ही मिलेगी दो-तीन साल के बाद में दुबारा प्रॉब्लम करेगा ही करेगा क्योंकि एक बार जहां पर फंगस लग जाता है पैनल के ग्लास पे वहाँ पर आप कितना भी उसको मॉ बैकलाइट क्यों होती है अगर हमारे टीवी में डिस्पले दिख रहा है तो यह बैकलाइट खराब हो जाते हैं आपको पीछे से रॉष्णी नहीं मिलेगी तो आपको आगे पिक्चर पे खुछ नहीं दिखेगा ब्लैंक दिखेगा और बैकलाइट नॉर्मली जैसे कि हम बात करें इस टाइप की मैंने भी ऐसा ही एक यहां पर लगा के रखा है लेकिन पीछे से लगेंगी तो ज्यादा अच्छा ग्लो करेगा अगर पैनल में प्रॉब्लम है तो आपको बंडिंग करानी है बंडिंग नहीं करानी है तो भी आप्शन और बता रहा हूं आजकल मा अब मैंने जो आपको दोनों चीजे बताए कि नो डिस्प्ले में दो तरीके से प्रॉब्लम आ सकता है अब मैं आपको अलग अपने नेक्स वीडियो में पार्ट वन में बैकलेट के बारे में पूरा आपको डिटेल में समझाओंगा जैसे कि यह बैकलाइट है बैकलाइट को खोल सकते हैं क्या प्रोटेक्शन के साथ खोल सकते हैं यह मैं आपको अपने नेक्स वीडियो पार्ट वन में बताऊंगा और यह जो पैनल है इसकी बांडिंग कैसे होती कफ कैसे निकलती है यह ग्लास पे कैसे पेस्ट होती है और इससे नो डिस्प्ले क्यूं होता है उ और उसका पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि ब्लैंक क्यों आया कितने वोल्टेज कहां आने चाहिए और हम मसीन से जब उसको रेपैर कर लेते हैं तो उसमें क्या प्रोटेक्शन रखने हैं सारी चीजे मैं आपको डिटिल में बताऊंगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब करें और शेर करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में बबाई